नमस्कार, आपने कल का वीडियो देखा है और उस वीडियो में आपने देखा है एक एक्स आर्मी ऑफिसर सवाल का जवाब दे रहे हैं, वो ये सारा कुछ खुलासा कर रहे हैं, क्योंकि वो हमेशा कहते हैं मुझे कि आप रिकॉर्डिंग करके जाते हो, सिक्का का एक पहलू आप दिखाते हो, दूसरा पहलू तो दिखाते नहीं हो। तो मैंने शो किया है, मैंने कोई गलत काम नहीं किया है। SSC GD स्टूडेंट्स को गाजीपुर बॉर्डर से दो बार क्यों निकाला गया? और तो और गुरुद्वारा का द्वार क्यों इनके लिए बंद है? सच्चाई जानने बिना कुछ पत्रिका है जो गुरुद्वारा को बदनाम कर रहे हैं। कभी गुरुद्वारा किसी का जिम्मेदारी उठाने से कभी मना नहीं किया है, कुछ तो हुआ होगा ना। और मैं उन तमाम स्टूडेंट्स को कहना चाहूँगी जो यहाँ पर आंदोलन के लिए बैठे हैं और जो रास्ते में है और जो घर पर है, अगर सरकार ऐसा नहीं करेंगे सरकार कि जो यहाँ पर बैठे हैं उन्हीं को जॉब देंगे, सरकार देगी तो सबको देगी, ये बात निश्चित है। पिछले दिनों जब आपका आंदोलन चल रहा था, बड़े पंद्रह दिन से बड़े प्यार से बड़े रिस्पेक्टफुली हो रहा था, बहुत बढ़िया हो रहा था। अच्छा, एक बात कहना चाहूँगी, कुछ लोग हैं उन्हीं SSC GD स्टूडेंट्स में जो एक ग्रुप बनाया है और हवा फैला रहा है उसमें कि भाई हम गलत बोल रहे हैं। भाई SSC GD स्टूडेंट गलत करे वो सही, वो कुछ भी बोल सकते हैं वो सही, अगर सोशल मीडिया कुछ बोले या करे वो गलत। ऐसा क्यों भाई? गलत बात है ना। और मैं मेरा वीडियो प्राइवेट सिर्फ और सिर्फ अजीत सोनकर के कहने पर किया है, उनका रिक्वेस्ट पर, क्योंकि मैं कहीं मैं जानती हूँ वो किस दर्द से बोले हैं और मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स का अच्छे तरीके से फ़ोन आए थे, मैडम जी प्लीज़ रिक्वेस्ट। लेकिन कुछ खतरनाक स्टूडेंट्स थे, वो लोग मुझे टॉर्चर कर रहे हैं, mental torture, messages, torture, phones. कोई बात नहीं, कोई टेंशन नहीं है। जितना मोटी बुद्धि है ना उतना स्ट्रांग है, थिक स्किन्ड पर्सन। किसी ने कहा है वो उन्हीं SSC GD स्टूडेंट्स में जो यूट्यूबर है वो सोचता है कि मैं youtube भी चलाऊँ और मैं सरकार से नौकरी भी मांगूँ, मतलब दो नाव में पैर रख के सवार करूँ मैं। ये तो गलत बात है ना।
आप सब कुछ चाहिए आपको, गलत बात है। और गलत बोलना भी नहीं चाहिए किसी के प्रति, क्योंकि आप जो जॉब मांग रहे हो ना, इस देश का रक्षा के लिए मांग रहे हो, याद रखिए इस बात को। तो इसी देश का जनता का रक्षा करने के लिए, और उसी देश का जनता में से हम भी सब लोग हैं, आप भी हो। और अगर आप ऐसा बात करते हो देश का जनता के प्रति, तो आप कैसे काम कर सकते हो, कैसे उनका रक्षा कर सकते हो, कैसे आप जब ऐसे जितना बदुआ देते हो तो आप कैसे देश का तिरंगा को हाथ में लेके चल सकते हो? तो आप सोचिए ना, क्या बोल रहे हो आप। पहले मुझे कहा जा रहा है कि हम जमुना पार के रहने वाले हैं, जमुना पार के रहने वाले हैं, मतलब क्या है? मुझे धमकी दे रहे हो मुझे ख़त्म करने का? SSC GD स्टूडेंट्स मुझे धमकी दे रहे हैं मुझे ख़त्म करने का। अगर मुझे या मेरे परिवार को कुछ भी होता है तो SSC GD स्टूडेंट्स 2018 के बैच जिम्मेदार है। ये मैं छाती ठोक के बोल रही हूँ कि जो शब्द इन्होंने यूज़ किया है जमुना पार के है, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है ना कि हम आपको मार देंगे। मतलब आप लोग मुझे मारने के लिए यहाँ पर आंदोलन कर रहे हो, वेरी गुड। तो आप बोलते हो कि SSC GD स्टूडेंट्स का न्यूज़ सुनते ही आपको हंसी आती है, तो मतलब आप सारे SSC GD स्टूडेंट्स के ऊपर हंस रहे हो, अपना ही न्यूज़ के ऊपर आप लोग हंस रहे हो, तो फिर सरकार सोचने में मजबूर हो जाएंगे। शब्दों का चुनना और बोलना जरा सा सीखो, क्योंकि इसी देश में आप भी रहोगे, हम भी रहेंगे। रक्षा आपको करना है, और अगर करना है शब्द का प्रयोग सही करो। रिस्पेक्ट अगर आप इंसान को नहीं दे सकते हो तो आप इस भारत भूमि का रिस्पेक्ट नहीं कर सकते हो, इस देश का रिस्पेक्ट नहीं कर सकते हो, तिरंगा झंडा को रिस्पेक्ट नहीं कर सकते हो। वैसे आज का जो आंदोलन हो रहा है वो मैं आपको थोड़ा ग्लिम्स बता दूंगी। मेरे लोग वहाँ पहुँचे थे और उन्होंने रिकॉर्डिंग्स भेजा है मुझे, तो मैं वो बता दूंगी आपको क्या हो रहा है। और मैं जाते जाते यही कहूँगी कि इसी देश में रहना है, इसी देश में उठना बैठना सबका है। गलत शब्द का प्रयोग कहीं आपका आंदोलन आप ही कमज़ोर कर रहे हो, मैं नहीं। मैं तो सिर्फ सच्चाई बता रही हूँ। मेरा काम है न्यूज़ चलाना, न्यूज़ बताना, सच्चाई बताना। गुरुद्वारा का भी बता दूंगी और जो youtube चला रहा है उसका भी सच्चाई बता दूंगी। जो कहता है ना हमें कोई अपोजिशन पार्टी की हेल्प की ज़रूरत नहीं है, तो आज कर क्या रहा है वहाँ बैठ के youtube बना रहा है। वेरी गुड। तो आप करें तो सही, हम बोले तो गलत। ये जरा ना इंसाफी हो रहा है। ओके, सो सोच समझ के बोलिए। और चलिए हम वीडियो देखते हैं। एंड थैंक्स अजीत, आपके वजह से मैं थोड़ा प्राइवेट किया है। और अगर मुझे कोई भी धमकी कॉल्स आ रहा है तो आप जानते हैं कि मैं अनप्राइवेट भी कर सकती हूँ। जय हिंद, जय भारत।